Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आपको खीर बनानी है। जी हाँ दोस्तों, RPF Trade Test जो ग्रुप सी का चल रहा है उसमें दोस्तों आप खीर और दाल बनाने के लिए कहा जा रहा है। तो आपको 15 मिनट का समय मिलता है और 15 मिनट में आपको कैसे खीर बनानी, क्या उसकी सही रेसिपी है, वो आज हम आपको इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों जब भी सरकारी नौकरी से संबंधित कोई भी नया फॉर्म आता है तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको स्मार्ट नौकरी चैनल पर दिखाई जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आपको ट्रेड टेस्ट जो आसनसोल और हावड़ा में चल रहा है, सबसे पहले तो वहाँ पर आपको विजिट करना है। विजिट के बाद के सारे प्रोसेस मैंने ऑलरेडी अपने बाकी के वीडियोस में बताया। यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ रेसिपी से बताऊंगा, बट इन शॉर्ट मैं आपको एक डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता दूं कि आपको जाति प्रमाण पत्र जो कास्ट सर्टिफिकेट के लिए काफ़ी इश्यूज चल रहे हैं, तो आपके पास जो भी सर्टिफिकेट्स हैं उसके डेट देख लीजिएगा, वैलिड है या नहीं। ओबीसी वालों के लिए ज़्यादातर दिक्कत होती है और एससी एसटी जितने हैं चाहे ईडब्ल्यूएस वाले हैं उनके जो है डॉक्यूमेंट्स एकदम परफेक्ट होने चाहिए। ओरिजिनल लेके जाना पड़ेगा दोस्तों आपको, बिना ओरिजिनल के नहीं चलेगा। तो ये जिन काफ़ी लोगों ने मैसेज किया था सर हम जेरोक्स लेके जाए तो चलेगा, लेकिन नहीं दोस्तों, वहाँ पे आपको ओरिजिनल दिखाना पड़ेगा, इसलिए आपको ओरिजिनल कैरी करना ही पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब बात करते हैं हम खीर की। तो ये खीर क्या है दोस्तों कि वहाँ पर जो ट्रेड टेस्ट चल रहा है वाटर कैरियर का, वहाँ पर आपको जो है पहले तो सब्जी बनवाई जाती थी, बट अब दो तीन दिन से जो है ये हो रहा है कि अब नई नई चीज़ें जैसे कि दाल बनाई जा रही है। दाल की रेसिपी हम अपने नेक्स्ट वीडियो में देने वाले हैं। और खीर, तो खीर का आज हमने टॉपिक आज आपको उठाया है और खीर आपको कैसे बनाना है, कितना समय आपको कैसे कैसे मैनेज करना है, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो एक नज़र डाल लेते हैं रेसिपी पे। सबसे पहली चीज़ ये कि इंडियन रेसिपी है। जी हाँ, देख लीजिए कितने लोगों के लिए बनाना, दो से चार लोगों के लिए। जी हाँ दोस्तों, आपको भी दो से चार लोगों के लिए ही बनाना होता है। मोस्टली दो लोगों के लिए ही बनाना होगा आपको, ज़्यादा ज़्यादा बड़ी सामग्री में नहीं बनाना है। एक आदमी को ज़्यादा से ज़्यादा दो आदमी का खाना जो है बनाना पड़ता है। कितने लोगों के लिए हो गया, अब हो गया समय। तो यहाँ पे देखिए समय पंद्रह से तीस मिनट दिया है, लेकिन दोस्तों आपको मिलेगा पंद्रह मिनट। जी हाँ दोस्तों, तो दो आदमी के लिए बनाने के लिए पंद्रह मिनट का समय आपको दिया जाएगा। तो पंद्रह मिनट के समय में आपको सबसे पहले जो चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ पहले वो सुन लेते हैं। वो इंपॉर्टेंट क्या है कि जब आपको चावल दिया जाएगा, आपको पता है खीर बनाना है चावल की, तो जो चावल मिलेगा उसे आपको अच्छी तरह से जो है कूट लेना है। जी हाँ, आपके पास कुछ बेलन वगैरह सामान वहाँ पे रखेंगे आप, जो है चावल को खड़े मत, क्योंकि आपके पास समय ज़्यादा नहीं है, पंद्रह मिनट का समय है। आपको खीर बनाना, खीर में जानते हैं चावल खड़ा है पतला है, इसे कोई मतलब नहीं है। खीर सिर्फ फुगा होना चाहिए, मतलब अच्छा तरह से पका होना चाहिए, बस ये इंपॉर्टेंट है। तो ये आप देखिएगा कि चावल अगर मोटा ज़्यादा है और ज़्यादा लंबा है, जैसे कि बासमती चावल पाए जाते हैं, उस प्रकार का चावल अगर आपका है तो आप एक बार उसको अच्छी तरह से कूट लीजिए, थोड़ी बारीक कर लीजिए, मीडियम साइज, ज़्यादा बारीक मत कर देना, बुरादा नॉर्मल जैसे किटकी चना कहते हैं, नॉर्मल आधा टुकड़ा करके उसके बाद उसे पकाइए। उसको अच्छे तरह से धोना ज़रूर, धोना इसलिए दोस्तों क्योंकि वहाँ पे सफाई भी बहुत स्पेशली ध्यान दिया जा रहा है। आप बना कैसे रहे हैं वो तो देखेंगे ही टेस्ट करके, लेकिन सबसे पहली चीज़ जो बिना बताए देख रहे हैं वो है आपकी सफाई। किचन को साफ़ रखें, जितना हो सके उतना कम जो है डस्ट में आप अपना जो है पहले कार्यक्रम कर लीजिए। सब कुछ अगर बन जाता है उसके बाद जो आपका एग्जामिनर आएगा आपके पास चेक करने के लिए छोटी सी कटोरी मिले, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, अपनी कढ़ाई वगैरह जो आपका किचन दिया गया है, आपका भट्टी वगैरह सब कुछ अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है, ताकि जब वो आपके पास आके वो टेस्ट करे तो उसे ये ना एहसास हो कि आपने सफाई जो है पे ज़्यादा फोकस नहीं किया। दो दोनों ही चीज़ें ध्यान रखना है कि एक खाना बनाने वाले को जो कुक होता है वो जितना मेहनत से खाना बनाता है उतनी ही मेहनत से सफाई भी करता है। तो ये चीज़ें आप मेंशन करना क्योंकि इसी के आपको मार्क्स मिलने वाले हैं दोस्तों। स्किल जो आपका होता है ये इसी से निकलता है, तो ये सब चीज़ें आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं हम सबसे पहले सामग्री की, यानी कि क्या-क्या सामान लगेगा। देखिए 100 ग्राम जो है आधा कप चावल, जी हाँ आपको वहाँ पे भी आधा कप दिया जाता है, कभी एक कप दिया जाता है, तो आधा कप आपको चावल मिलेगा। 2 लीटर दूध, जी हाँ दूध की यहाँ मात्रा कम है, वहाँ पे आपको 1 कप दूध दिया जाएगा, उसमें कम से कम आपको ढाई सौ एम एल के ऊपर रहेगा। जी हाँ इससे कम नहीं देंगे आपको, ढाई सौ एम एल के आसपास दूध रहेगा। 100 ग्राम आपको आधा कप चीनी, चीनी को तो आपको इस्तेमाल करना है जितने लग के लिए आपको बनाने के लिए कहा गया। अगर उन्होंने कहा 2 आदमी तो 2 आदमी के हिसाब से चीनी डालिएगा, 3 आदमी तो 3 हिसाब के, क्योंकि इसमें क्या ऊपर नीचे होता है, जैसे नमक और शक्कर ये सब चीज़ें अपने स्वादानुसार आदमी डालता है। 4 इलायची पिसी हुई, 8 से 10 बादाम बारीक कटे हुए, अगर बादाम नहीं दे रहे हैं तो इसको कट कर दीजिएगा दोस्तों। ये मैं आपको स्टैंडर्ड रेसिपी बता रहा हूँ, स्टैंडर्ड रेसिपी हम जो मोस्टली बनाते हैं घर पे होटल्स में वो, तो वहाँ पे अगर आपको बादाम नहीं दिए हैं तो आप ये मत सोचिए कि सर बादाम नहीं मिला, ये सब चीज़ें क्रॉस कर देना। अगर है तो डाल दीजिएगा 10 काजू के छोटे छोटे टुकड़े, अगर है तो डालिए, नहीं तो इसे भी क्रॉस कर दीजिए। एक बड़ी चिरौंजी, 7 से 8 मखाने कटे हुए, 2 बड़े चम्मच कद्दूकस किया नारियल, नारियल का बुरादा, 5 से 6 पत्ती केसर की चाहे तो। और सजावट देख लीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, सजावट। कटे हुए पिस्ता और बादाम से चावल की की खीर को सजाकर सर्व करें। हर रेसिपी आप किसी भी मास्टर शेफ से अगर पूछते हैं या फिर यूट्यूब पे जाइए, वहाँ पर भी आप देखिए एक से एक मास्टर शेफ्स हैं वहाँ पे। आप किसी से भी जब कोई चीज़ पूछते हैं तो सबसे बड़ी चीज़ ये आपको बताता है सजावट। सजावट कैसे करना है आपको, मतलब आपके खाने में टेस्ट हो, थोड़ा फीका हो चल जाता है, लेकिन आपकी सजावट जो है वो फीकी नहीं होनी चाहिए। तो हमेशा मैं अपने स्टूडेंट से यही कहता हूँ कि जब भी आप कोई भी आपको जो चीज़ मिलती है बनाने के लिए, चाहे वो दाल हो, चाहे ऑमलेट हो, चाहे रोटी हो, चाहे वो आपको खीर हो, तो जो कुछ भी आपको मिल रहा है बनाने के लिए, उसे बनाने के बाद उसे कितनी सफाई से आप पेश करते हैं वो ही इंपॉर्टेंट होता है। मार्क्स आपके वहीं बढ़ जाते हैं दोस्तों। तो खीर को बनाने के लिए आपको ये सब सारी चीज़ें हो गई। अब विधि बता देते हैं कैसे कैसे आपको बनाना है। सबसे पहले क्या करना है, चावल को साफ़ करके अच्छी तरह से धोना है। चावल का जो सारा पानी उसे निकाल कर पाँच मिनट के लिए छलनी से वो कर दिए। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि चावल को अच्छी तरह से धोइए, उसको बारीक से आपको सफाई जो है देखिए यहाँ पे भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब कढ़ाई में एक चम्मच घी डालकर गैस पर गर्म करो। उसके बाद क्या करना है आपको, चावल को डालकर दो से तीन मिनट तक आंच पर एक बड़ी चम्मच से चलाते हुए फ्राई करें। आपको पता है, थोड़ा सा तेल डाल दीजिए कढ़ाई में। उसके बाद जो है चावल को उसमें थोड़ा ब्राउन, जब तक आप समझते हैं ना, थोड़ा सा हल्का सा जब चावल लालपन में आने लगता है ब्राउन कलर में, तब समझ तक तब तक उसको चलाइए। खीर बनाने के बर्तन में दूध डालकर इसमें आधा कप पानी मिलाए और गैस पर गर्म करने रख सकते। तो आपको क्या करना है दोस्तों, खीर जो बनाने का जो बर्तन है आपका, उसमें दूध डाल दीजिए, उसमें आधा कप पानी भी मिला दीजिए। जी हाँ दोस्तों, थोड़ा पानी का मिलावन करना पड़ेगा क्योंकि आप प्योर दूध में बनाएंगे तो उसकी क्वालिटी उतनी निखर के नहीं आती, इसलिए थोड़ा सा उसमें पानी मिलाया जाता है। तो इस तरह करके आप उसको गैस पर गर्म करने के लिए रख दीजिए। अब दूध में उबाल आने के बाद इसमें भुने हुए चावल डाल से आठ से दस मिनट तक मध्यम आंच पर चलाते हुए पकाएं। तो दूध में उबाल आने का अर्थ ये है दोस्तों कि आप अगर गैस फास्ट कर देते हैं, जैसे कि आपने गैस का इस्तेमाल किया है, वहाँ पे भट्टी दो भी चीज़ें दी जाती, तो अगर आपने वहाँ पे ज़्यादा तेज़ कर दिया तो दूध तो दो मिनट में अपना उबाल आ जाएगा। तो यहाँ पे ऐसा मत करना, यहाँ से कम से कम तीन से चार पाँच मिनट तक उसको कम से कम पकाइए। दूध भी पकना चाहिए दोस्तों, दूध अगर अच्छी तरह से पकेगा नहीं तो आपको टेस्ट नहीं आएगा, जो स्वाद आता है ना खीर में, वो खीर में स्वाद नहीं आता। क्योंकि हमारा जो एक्सपीरियंस वीडियोस के पहले हमने अपलोड किया, उसमें आप देखिए हमारे एक स्टूडेंट ने हमें बताया कि सर कुछ लोग क्या कर रहे हैं, पंद्रह मिनट का समय दिया हुआ है जो कि सफिशेंट है, बट उसके बावजूद भी लोग दस मिनट में बारह मिनट में करके दिखा दे रहे हैं कि सर मेरा हो गया, I am completed. सो इसमें कोई वाहवाही नहीं हो रही है वहाँ पे, बल्कि उनका छटना ही तय है। क्योंकि उस स्टूडेंट ने बताया कि सर वो उन्होंने बारह मिनट दस मिनट में बना तो लिया, लेकिन उन्होंने क्या गलती किया, उनका जो है चावल अच्छी तरह से पका ही नहीं, चावल कच्चा ही था। तो ये सब चीज़ें आपके साथ ना हो, इसलिए आपके पास जो सफिशेंट समय दिया गया है उसका इस्तेमाल कीजिए पूरा। आप एक भी मिनट छोड़िए मत। आपको जब दिया गया है पंद्रह मिनट का तो आपको पंद्रह मिनट में ही करना है उसको। बेवजह आप समय को सोच रहे हैं कि आ, बचा कर हम थोड़ा जल्दी कर देंगे तो हमें शायद ज़्यादा सिलेक्शन मतलब चांसेस बढ़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आपको क्वालिटी पे ध्यान देना है, तो इसलिए आप जो है पूरा समय जो है अपना इस्तेमाल कीजिए, अच्छे से पकाइए साफ़ सफाई के साथ। जब चावल अच्छी तरह से गल कर पक जाए तो दूध में चीनी डाल मिलाएं। चीनी घुलने के बाद दूध में नारियल का बुरादा, मखाने, बादाम, काजू जो भी डालना है, जैसे वहाँ पे तो अगर ये सब चीज़ें नहीं है तो आप ये मत सोचिए कि सब नहीं डालेंगे। तो आपको अगर प्लेन खीर बनाने के लिए कहा गया तो आप प्लेन बना दीजिए, ये सब सारी चीज़ें आप वहाँ से जो है हटा दीजिएगा। बट अगर मिल रहा है आपको तो ये सब सारी चीज़ें बनाइए। जब खीर गाढ़ी हो जाए तो इसमें पिसी हुई इलायची केसर मिलाकर दो मिनट तेज आंच पर पकाने के बाद गैस को बंद कर दे। चावल की खीर तैयार है, इसे गर्मा गर्म खाए, फ्रिज में ठंडी करके भी खा सकते हैं। तो ये तो आपको ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि खाने का काम जो है आपका एग्जामिनर करेगा, वो एक चम्मच आपका टेस्ट करेगा और एक चम्मच वो टेस्ट करता है, तो बाकी के जो दो तीन कांस्टेबल है वो भी आके उस चम्मच से खा लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें हो गई आपकी खीर बनाने की विधि, खीर कैसे बनाना है, कैसे उसको साफ सफाई करना है। तो यही सब सारी चीज़ें जो है हमारे पिछले जो हमने वीडियो में बताया था, हमारे एक स्टूडेंट ने किया, अपनाया और वहीं से उन्होंने जाके अपना सिलेक्शन पक्का किया। तो ये ऐसा आपके साथ भी हो दोस्तों, तो इसी प्रकार आप भी फास्ट काम कीजिए, लेकिन सफाई के साथ कीजिए। किचन को साफ़ रखिएगा, चावल अच्छी तरह से भूनना है आपको और चावल को अच्छी तरह से कूट लीजिए। अगर ज़्यादा बड़े बड़े चावल हैं, अगर मीडियम साइज़ का आपको ऑलरेडी दिया हुआ पहले से ही पतले चावल नॉर्मल, अगर लगता है कि हाँ ये पक जाएगा तो आप उसको रहने दीजिए। अदरवाइज़ आपको स्मार्ट वर्क यही करना है कि थोड़ा सा कूट लीजिएगा। ये आपको एग्जामिनर जो आपका है वहाँ पे कांस्टेबल, कुछ लोग ऐसे होते हैं तो वहाँ पे आपकी हेल्प भी कर देते हैं कि आप पहले थोड़ा इसको फुला लीजिए, पानी में डाल दीजिए, जो चीज़ इस्तेमाल करने के लिए है, तो आपको थोड़ा हेल्पफुल होगा। बट आप अपनी तरफ से हमेशा प्रिपेयर रहिए, किसी के भरोसे जाने से अच्छा है कि हम अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस पे जाएँ, सेल्फ प्रिपरेशन के साथ जाएँ। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको खीर बनाने की विधि समझ में आ गई होगी। बट अगर अभी भी कोई डाउट है या कुछ पूछना हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जाके हमसे कमेंट कीजिए और हम आपको वहाँ पर आपका आंसर दे देंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए शुभ रात्रि।